मेरी बहन क्लोई पेपा और जॉज बगीचे में खेल रहे हैं मेरी तरह पैको तुमने बहुत जोर से बॉल पैका जॉज तो रूल के हिसाब से मैं जीत गई अब मेरी बारी मैं फिर से जीती पेपा जॉज आज तुम्हारी बड़ी बहन क्लोई हमसे मिलने आ रही है येपी, क्लोई जोज, क्लोई मेरी जैसे बड़ी लड़की है तो अगर वो तुम्हें चोटा समझ कर तुम्हारे साथ ना खेले तो बुरा मत मानना मुशे यकीन है क्लोई तुम दोनों के साथ खेलेगी क्लोई आगई आँटी पिग दिन बिताने के लिए क्लोई को पेपा के घर लाई है क्लोई पेपा और जोज की कजिन बहन है क्लोई पेपा और जोज से थोड़ी बड़ी है हेलो क्लोई हेलो पेपा हेलो जोज मिलते है बाद में तुम्हें कोई गेम खेलना है हाँ चलो पकड़ा-पकड़ी खेलते है पेपा को पकड़ा-पकड़ी बहुत पसंद है तुम अभी भी पकड़ा-पकड़ी खेलती हो ये तो छोटे बच्चो का खेल है हम ये खेलते हैं क्योंकि जॉर्ज को ये खेल पसंद है ठीक है जॉर्ज के लिए खेलते हैं तो फिर तुम असली रूल्स के साथ खेलती हो या फिर वो बच्चो वाले रूल्स के साथ असली रूल्स के साथ मैं शुरू करती हूँ, पकड़ने की बारी तुम्हारी, हिम्मत है तो पकड़ कर दिखाओ पेपा को, क्लोई और जॉज को पकड़ना है पकड़ सको तो पकड़ लो जॉज, मैं तुम्हें असानी से पकड़ सकती हूँ, तुम कितने छोटे हो ये गलत है, तुम जॉज की मदद कर रहे हो क्योंकि वो बहुत छोटा है, क्या मैं तुम्हारी भी मदद करू नहीं, मुझे मदद की जरूरत नहीं, मैं तुम्हारी तरह बड़ी हूँ तो फिर चलो पेपा, हमें पकड़ कर दिखाओ तुम नहीं पकड़ पाओगी, चलो पकड़ो हमें ये बहुत ही बकवास गेम है, कुछ और खेल सकते हैं ठीक है, मैं बड़े बच्चों के लिए एक अच्छा गेम जानती हूँ उसका नाम है चतुरलोम्डी चतुरलोम्डी, मुझे खेलना है चतुरलोम्डी जब उसका ध्यान नहीं होगा, तब दूसरे उस पर चुपके से छपट पड़ेंगे पर अगर पैपा ने मुड़कर केसी को हिलते हुए देखा, तो उन्हें दुबारा पीछे से शुरुआत करनी होगी जो आज मैंने तुम्हें हिलते हुए देखा, पहले से शुरु करो पकड़ लिया, मैं चीद गई लेकिन, लेकिन मैं रेडी नहीं थी रूल्स के हिलसाब से मैं जब चाहू हिल सकती हूँ, है ना जोर्च? अब चतुरलोम्डी बनने की बारी क्लोई की है पेपा और जोर्च को बिना हिले रहना होगा पेपा, मैंने तुम्हें हिलते हुए देखा, फिर से शुरू करो ये गलत है, तुमने बहुत देर तक देखा रूल्स के हिसाब से मैं जितनी देर चाहूं देख सकती हूँ दोबारा शुरू करो जोर्च जीत गया क्या हम कोई और खेल खेले? हाँ, पर वो बड़ो का गेम होगा तो ही मैं बताती हूँ, मेरा फेवरिट गेम खेलते हैं वो बड़ो का ही खेल है जोर्च, क्या तुम्हें पेपा की फेवरिट गेम पता है? पेपा का फेवरेट गेम है मिट्टी के गड़ों में उपर नीचे कूदना जोर्ज, अगर तुम्हें गड़ों में कूदना है तो तुम्हें जूते पहनने होंगे ये लो, मैं तुम्हारे लिए भी जूते लाई हूँ, क्लोई मिट्टी के गड़ों में कूदने के लिए मैं बहुत बड़ी हूँ ओ मैं भी जोर्च को मिट्टी के गड़ों में कूदना बहुत पसंद है असल में पैपा को गड़ों में कूदना बहुत पसंद है पर उसे क्लोई को दिखाना है कि वो बच्ची नहीं रही मैं देख रहा पुद्धि को भी मिट्टी को गड्डू में कूदना बहुत पसंद है यह मज़ेदार दिख रहा है हाँ वो तो है शायद ऐसा कोई रूल है जिसके मताबिक बड़ी लड़्या भी मिट्टी के गड्डू में कूद सकती है हाँ यह अच्छा रूल है सब को मिट्टी के गड्डू में ऊपर नीचे पूदना पसंद है बड़ी लड़कियों को भी झालवी लड़ी लड़ी लड़र चेशगारे लड़ी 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 सुप रूल है